हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त असीम आनंद और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल Hamari Bagiya. दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोगों की डिमांड थी कि मैं अपने पूरे घर के आंगन को आपको दिखाऊं, कहां पर, पर कौन-कौन से गमले रखे हुए हैं और किस तरीके से मैंने डेकोरेट किया है। तो पूरे घर के आंगन को आज मैं आपको दिखाने वाला हूं। और ऊपर का garden तो हमेशा ही आप देखते हैं, लेकिन साथ ही साथ आज जो है पूरे घर के आंगन को एक साथ इस वीडियो में मैं आपके लिए ला रहा हूं। तो उम्मीद है ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। दोस्तों, आज मैं अपने घर के बिल्कुल बाहरी साइड से आपको दिखाऊंगा। बाहर जो मेन सड़क है गांव के अंदर से गुजरता हुआ वो ये है, और ये जो है हरिदासपुर गांव है। हरिदासपुर गांव उत्तराखंड के उधम सिंह नगर डिस्ट्रिक्ट के जो दिनेशपुर एरिया है उसके अंतर्गत आता है। गांव का नाम हरिदासपुर और पोस्ट ऑफिस दिनेशपुर पड़ता है। और बाहर ये जो मुख्य सड़क जा रही है ये हरिदासपुर से लेकर के बसंतेपुर जो गांव है वहां तक जा रही है। और यहाँ पर देखिए गेट जो है, गेट के किनारे ही कई सारे फूलों के पौधे जो है लगे हुए हैं। दोनों साइड भी आपने देखा आम के बड़े-बड़े पेड़ भी लगे हुए हैं। और इस तरह से ये जो गेट है, गेट के दोनों साइड में जो ब्लैक बोर्ड है वो भी मैंने बना दिया है। कई बार कई सर्वे होते हैं तो कुछ नोटिस उनको लिखना होता है, सर्वे संख्या लिखना होता है, तो उसके लिए ये दोनों तरफ बोर्ड मैंने बनाए थे। गेट को खोलने के बाद जैसे ही हम ओपन करते हैं तो पूरा जो ये आंगन है हमारा सामने आता है। आंगन के दोनों साइड में दो कतार में जो फूलों के पौधे हैं, क्यारी बनी हुई है और साथ ही जो बॉर्डर लाइन है वहाँ पर कुछ गमलों में पौधे लगे हुए हैं। फ्रंट में कुछ इस तरीके से दिखाई देता है घर का जो मुख्य द्वार है जहाँ से एंट्री होती है, और उसके दोनों साइड में भी कई सारे गमले नीचे हैं और कुछ हैंगिंग भी है। दोस्तों, अगर हमारे लॉबी के एंट्री डोर से देखें बाहर की ओर तो कुछ इस तरीके का हमारा आंगन नज़र आता है। दोनों तरफ से गमले रखे हुए और किनारे से इस तरीके से।
ये जो एरिया था पहले यहाँ गाड़ी वगैरह रखते थे इस बरामदे में, लेकिन अब यहाँ पर जो है बाहर भी एक बैठने की जगह बना दी है और कई सारे जो इंडोर प्लांट्स है वो यहाँ पर रख दिए हैं। दोस्तों, आप बार-बार पूरे आंगन को एक साथ दिखाने की बात करते हैं, पूरे ग्राउंड garden दिखाने की बात करते हैं, तो आज का वीडियो थोड़ा सा लंबा होने वाला है क्योंकि लगभग सारी चीज़ों को मैं कवर करने वाला हूँ और इसलिए आप घूमते घूमते जो है पूरे वीडियो को बिना कैमरे को बंद किए आपको दिखाने वाला हूँ। देखिए इस तरह से चारों ओर का जो व्यू है, इधर तुलसी का जो पौधा है वो है, तुलसी मंच बना दिया है और अभी दो तीन दिन पहले इसकी कटिंग की है, काफ़ी सारे बीज इसमें भर गए थे तो उनको समय-समय पर हटाते रहना भी ज़रूरी है। इधर एक तुलसी मंच बना हुआ है तो दोनों कॉर्नर पर दो इस तरह से है और इसमें पेंट भी किया हुआ था पहले, लेकिन थोड़ा कच्चे में ये पेंट हो गया था तो पेंट इसलिए चला गया है, अब दोबारा से इसमें करने की ज़रूरत है। कॉर्नर में जो यहाँ पर है वो सदाबहार का पौधा है और कुछ और जो छोटे-छोटे पौधे इधर-उधर से मुझे मिलते रहते हैं तो ला कर के मैं किसी भी चीज़ में लगा देता हूँ। तो इसमें कुछ छोटे गमले हैं तो कुछ कप और इस तरह से वेस्ट मटेरियल वगैरह, बॉटल वगैरह जो भी कुछ होता है तो उसमें लगाने की कोशिश करता हूँ। रेन लिली इस वाले गमले में लगा हुआ है और वैसे ही इधर भी लगा हुआ है, तो इसमें तो आज कली है। और इधर आगे की ओर दिखाऊं तो नीचे बालसम का पौधा है और यहाँ पर कनेर एक वाइट वाला है, काफ़ी बड़ा है। इसमें पूरा कई बार ऐसा होता है कि फूलों से पूरा छा जाता है और सुबह-सुबह रोज़ इसमें से बहुत फूल जो है पूजा के लिए तोड़े जाते हैं। नीचे जहाँ तक हाथ पहुँचता है वहाँ तक तो लगभग सब फूल तोड़ लिए जाते हैं, बाकी ऊपर ऊपर के फूल ही रह जाते हैं। ये जेट्रोफा का पौधा है और जेट्रोफा में पत्ते दो तरह के होते हैं, एक तो ये आप देख रहे हैं और दूसरा थोड़ा सा कटा हुआ डिज़ाइन वाला पत्ता होता है जो कि छत पर मेरे है। बालसम में अभी जो बारिश हुई थी लगातार दो दिन तक, तो उसके बाद ये फूल आने लगे हैं क्योंकि ये बारिश के मौसम का फूल है। और यहाँ से अब आगे की ओर ले चलता हूँ आपको। दोस्तों, तुलसी में कई लोग कहते हैं हमारे तुलसी अच्छे नहीं होते, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है। कुछ खास केयर भी मैं इसकी नहीं करता। जो शुरू में एक बार मैंने मिट्टी और थोड़ा सा जो किचन वेस्ट वगैरह है उसको डाल करके मैंने इसके अंदर लगा दिया था और ये वैसे ही हो रहा है। और इधर भी ये वैसे ही हो रहा है, तो दोनों तरफ एक साथ लगा दिया था। और जो ब्रांचेज़ है उसकी थोड़ी सी हमें कटिंग करनी पड़ती है, शुरू में थोड़ा सा देखना पड़ता है कि पौधा सीधा रहे और बाद में अपने आप ये गोलाई ले लेता है। नीचे देखिए जो गमले हैं और जो भी कुछ प्लास्टिक के बॉटल वगैरह कुछ भी मिला तो उसमें कुछ ना कुछ पौधे यहाँ पर लगा दिए हैं। अपने सीज़न आने पर इसमें फूल भी आते रहते हैं। और ये जो सदाबहार के पौधे देख रहे हैं आप, ये पिछले साल के पौधे हैं, इन्हीं गमलों में वैसे ही लगा हुआ था। बहुत ज़्यादा जब सर्दी आई थी तो डॉर्मेंसी में थोड़े दिन तक था, लेकिन फिर से उसी में ही आ गए थे फूल। और ये जो है कटिंग से तैयार किया हुआ है, ये नर्सरी से लाया हुआ था पिछले साल पौधा और उसी की कटिंग से उसको बनाया था। और ये वाला जो पौधा, ये वाला भी पिछले साल का ही वैसे ही लगा हुआ है। बस इसमें थोड़ा सा कटिंग वगैरह कर देती हैं, बाकी जो पौधा है पुराना ही रहता है और उसमें थोड़ा सा रिपोर्ट कर देते हैं तो काफ़ी अच्छा फिर हरा भरा पौधा होने लगता है। यहाँ पर भी दो कटिंग जो है लेकर के इस पॉट में लगाया था तो वो भी चल गया। बालसम का ये एक पौधा है, इधर उधर निकलते रहते हैं नीचे ग्राउंड garden में, तो कभी वहीं रहने देते हैं, कभी कोई पॉट खाली हुआ तो उसमें भी लगा देते हैं। इस तरह से ये जो है तुलसी का पौधा एंट्री में ही है, जो मेन गेट से अंदर की ओर आते हैं तो पहले कोने में तुलसी का पौधा ही है। चांदनी के ये मिनिएचर वैरायटी है। और उधर जो है ये जो दिखाई दे रहा है आपको ओलियंडर का फूल है, जो उधर भी एक सफ़ेद वाला था कनेर का, और कंचन वगैरह भी पीछे लगा हुआ है। और यहाँ पर मैं आपको दिखाऊं तो गुड़हल का ये एक पौधा पहले गमले में था, फिर मैंने इसको नीचे किया। और ये एक्जोरा काफ़ी पुराना पौधा है ग्राउंड garden में और बहुत ज़्यादा झाड़ीदार हो गया था, बहुत फूल थे। तो जिन ब्रांचेज़ में फूल खिल चुके थे उनको मैंने कट कर दिया, बिल्कुल छोटा कर दिया, और जिसमें हो रहे हैं अभी भी तो उसे उसको मैंने रहने दिया। और बहुत ज़्यादा झाड़ी जब हो रही थी यहाँ पर नीचे तो दूसरे फूलों का खिलना मुश्किल हो रहा था, इसलिए उसको मैंने कम कर दिया। यहाँ भी ये गुड़हल है, काफ़ी बड़ा खिलता है। और नीचे नीचे के जो फूल थे सुबह ही पहले तोड़ लिए गए पूजा के लिए। और इस पौधे में पीले रंग के फूल आते हैं और एक सप्ताह बाद इसमें पूरा फूलों से भर जाएगा। यहाँ पर देखिए ये एक गुड़हल है, इसके जो पंखुड़ियाँ है ये भी काफ़ी हार्ड पंखुड़ियों वाला है और पूरे पौधे में फूल से ये भरा हुआ रहता है और रोज़ पूजा के लिए इस पौधे से भी फूल तोड़े जाते हैं। ऊपर ऊपर के ये है जो रह गए हैं।
नीचे के तो सभी के सभी जो है एकदम सुबह ही ख़त्म हो जाता है। आपको पता है ग्राउंड garden में ऐसा होता ही है कि जब पूजा अर्चना करनी होती है तो फूल सब वहीं से तोड़े जाते हैं और इसी वजह से मैंने छत पर अपना garden डेवलप किया कि नीचे के फूल तो रहते नहीं हैं तो ऊपर के कम से कम रहे। उसी के किनारे ये जो है गुलाब का पौधा, देसी गुलाब है, नीचे ज़मीन पर ही ये लगा हुआ है। कटाई छटाई बीच बीच में करता रहता हूँ, बाकी कोई ख़ास देखभाल वगैरह इन सब की नहीं होती है। और ये जो आप गुड़हल देख रहे हैं छोटे छोटे, इसको हम लखी जवा नाम से जानते हैं। छोटे छोटे फूल होते हैं, पूरा पौधा फूलों से भरा रहता है और पूजा के लिए काफ़ी यूज़ किया जाता है इन फूलों को। ये फूल जल्दी मुरझाते भी नहीं हैं, खिले रहते हैं और एक दिन से ज़्यादा समय तक ये जो है रहते हैं। यहाँ पर ये एक पौधा देख रहे हैं, इसको स्पाइरल जिंजर कहते हैं। शुगर की दवा भी ये पौधा जो है माना जाता है। यहाँ पर देख रहे हैं एक पौधा, इसके तो पंखुड़ियों को जब सूख जाए तो दोबारा लगा देंगे तो दोबारा से ये हो जाएगा। जीनिया का फूल कहलाता है। और दूसरे साइड में मैं आपको ले जाऊं तो कोने में एक बिस्किट कलर का जो गुड़हल है वो लगा हुआ है, काफ़ी बड़ा पौधा हो गया है। और चूँकि ज़मीन में होता है तो पौधे हमेशा बड़े बन जाते हैं, उसकी कटाई छटाई हमेशा करनी होती है। बावजूद उसके जो है पौधों का जो साइज़ है वो काफ़ी बढ़ता रहता है। और ज़मीन में जो है कोई ख़ास देखभाल की ज़रूरत नहीं होती, लेकिन ये है कि जगह बहुत ज़्यादा ले लेता है और फूल आने में थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग जाता है। जब तक कि पौधे ज़्यादा बड़े ना हो तब तक फूल नहीं आते। दोस्तों, ज़मीन में जो भी पौधे लगे हुए हैं लगभग इसकी केयर ना के बराबर है। केवल कभी-कभार जो कटाई छटाई है वो कर देते हैं और जो घास वगैरह निकल आती है तो उनको निकाल देते हैं। बाकी कीड़े मकोड़े के लिए जब भी स्प्रे करना होता है तो एक बार कर देते हैं महीने में, डेढ़ महीने में, तो कीड़े मकोड़े इससे दूर रहते हैं। और ये भी जो है दोपहर के बाद का वीडियो है दोस्तों, तभी कुछ-कुछ जो फूल है कम दिखाई दे रहे हैं, जो मॉस ग्रास है उसमें या जिसको हम पोर्चुलिका कहते हैं उसमें सुबह के वक्त काफ़ी अच्छा ब्राइट कलर इनका रहता है। देखिए बीच-बीच में जो मॉस ग्रास है वो लगे हुए हैं। और ये जो वाइट कलर के या पर्पल कलर के फूल आप लगातार देख रहे हैं सदाबहार के, ये तो लगाने की ज़रूरत नहीं है, होते रहते हैं और बहुत ज़्यादा जो है हमें फेंकना भी पड़ जाता है। इधर इधर देखिए जो भी पुराने गमले वगैरह कुछ भी है तो कोई भी चीज़ छोड़ी नहीं है, हर किसी में कुछ ना कुछ लगे हुए हैं। और यहाँ से मैं दिखाऊं तो ये तुलसी का पौधा और आगे जो है, जो फूल के पौधे हैं, बड़े-बड़े गुड़हल के पौधे हैं या सावनी का पौधा है, वो सब कुछ यहाँ पर है। यहाँ पर नीचे ही अपराजिता का पौधा है, डबल वैरायटी में ये है। तो पौधे उगते रहते हैं, कई बार निकलते रहते हैं क्योंकि बीज इधर-उधर हो जाते हैं। और ऊपर देखिए गुड़हल कितने सारे खिल रहे हैं। बहुत ज़्यादा बीटल आते हैं, कई बार उनको स्प्रे करके भगाना पड़ता है, नहीं तो फूल सब खा जाते हैं। यहाँ पर दिखाऊं तो ये कैन्ना लिली है। कैन्ना लिली के ऐसे कई सारे फूल हैं, तो आज ये वाला खिला हुआ है। बहुत ज़्यादा घना हो जाता है इस जगह पर, तो कई बार सोचता हूँ कि गमलों में अलग-अलग लगाऊं, फिर इतने सारे गमले हो जाते हैं और बार-बार उसको साल में रिपोर्टिंग करना तो बहुत ज़्यादा हो जाता है इसमें तो। तो इस वजह से इसको फिर मैंने नीचे लगाया। पहले गमलों में भी ये मैंने लगा करके देखा था तो उसमें भी अच्छे हो रहे थे। और यहाँ पर देखिए जो बटन फ्लावर कहते हैं या गोमफ्राना भी कहते हैं बहुत सारे लोग, तो काफ़ी अच्छे खिल रहे हैं। और इन्हीं के फूल जब सूख जाते हैं तो यही बीज हम अगर बिखेर देते हैं तो उससे फिर ये पौधे निकल आते हैं। तो गोमफ्राना भी पहले गमलों में मैंने काफ़ी लगा रखा था, लेकिन अब जो है ग्राउंड garden में ही इक्का दुक्का है, क्योंकि जो सीजनल फ्लावर होते हैं और इस तरह से नरम होते हैं पौधे लचकने वाले, तो काफ़ी संभालना पड़ता है गमलों में उनको। और पानी की ज़रा सी कमी होने पर फिर लचक जाते हैं नीचे की ओर। इस वजह से जो छत में मैंने जितनी भी gardening की है तो उसमें अब परमानेंट पौधे ही मैं रख रहा हूँ, ताकि जिसमें कम देखभाल की ज़रूरत पड़े और मौसम का असर जो है उन पर कम हो। इस तरह भी देखिए कि इस तरफ भी बहुत सारे जो गमले हैं वो नए-नए तैयार हो रहे हैं आगे तक। तो धीरे-धीरे आगे जो है ये भी सजेंगे, जैसे जैसे इसमें फूल आएंगे तो आपके साथ इनको भी शेयर करूँगा। यहाँ भी छोटे-छोटे जो भी कटिंग्स वगैरह हैं वो किसी भी डिब्बे में कहीं भी जो है इस तरह से लगे हुए हैं। तो चीज़ें कहाँ रखूँ समझ में नहीं आता, जगह अब बिल्कुल कहीं भी नहीं बची है, हर तरफ पौधे ही पौधे नज़र आ रहे होंगे। और इतने सारे पौधों को संभालना, फिर वीडियोस तैयार करना, स्कूल का काम अलग से है क्योंकि मैं एक टीचर हूँ, आप सबको पता है, तो वहाँ अधिकतर समय बीत जाता है। और आपके हर एक कमेंट का रिप्लाई भी मैं करता हूँ। तो सभी चीज़ों को मैनेज करना पड़ता है, घर परिवार को भी देखना है थोड़ा सा, तो सभी का सहयोग थोड़ा सा मिल जाए घर में तो ज़्यादा अच्छा रहता है। लेकिन gardening में जो है मोस्टली काम मैं खुद ही संभालने की कोशिश करता हूँ।
यहाँ पर देखिए, बहुत सुंदर सा फूल लग रहा है और ये जो है सर्दियों के समय ही ज़्यादा खिलता है और इस समय जैसे बरसात का सीज़न है, ख़त्म हो ही रहा है तो इस समय भी इसमें फूल आना शुरू हो गया है। कई सारे और कटिंग से तैयार किए हुए पौधे यहाँ पर है इस कॉर्नर में। और आगे की ओर धीरे धीरे आपको ले चलता हूँ। ये जो है तुलसी का पौधा नीचे और ऊपर जो है हैंगिंग प्लांटर में कुछ जो सिंगोनियम के प्लांट है वो लगा रखा है, क्योंकि परमानेंट है, लगा रहने देता हूँ यूँ ही और लगातार ये हरे भरे रहते हैं तो इस वजह से इसको लगाया। और यहाँ पर स्पाइडर प्लांट जो सेरामिक पॉट है, इस तरह से हंस के शेप में छोटा है तो इसी में लगा दिया और इस तरह से दोनों पिलर के साथ दो पॉट में इस तरह से लगा दिया। और ये जो है स्टैंड बनाया है, जो गर्म बर्तन रखने के लिए स्टैंड आते हैं तो उसी को ही ड्रिल के सहारे इस पिलर में मैंने फिट कर दिया। और इस साइड भी देखिए जो सिंगोनियम के पौधे हैं, वो मैंने लगा दिए। बीच वाला जो है, जो रेड सिंगोनियम है तो वो वाला है और दोनों तरफ़ जो ग्रीन वाले हैं तो वो वाले हैं। तो इस तरह से छः सिंगोनियम के प्लांट ऊपर हैंगिंग में एक जैसा ही मैंने लगा दिया। इस तरह से कुछ लगता है जो फ्रंट साइड है और दीवार में इस जगह को पहले भी मैं आपको दिखा चुका हूँ। जो टर्टल वाइन है वो मैंने बॉटल में लगा करके इस तरह से हैंग कर दिया है। बाहर ये टायल लगा हुआ है और दो टायलों के जोड़ में मैंने कील को लगा दिया है छोटा सा। नीचे साइकस का यहाँ पर प्लांट है, ये इलायची का प्लांट है। उसके बाद देख पा रहे होंगे कई सारे इस तरह से डेकोरेटिव प्लांट यहाँ पर है, जेड प्लांट भी है यहाँ पर। तो इसको जो है छोटा बोनसाई का रूप देने की कोशिश कर रहा हूँ, एक डिज़ाइन धीरे धीरे ये भी बन रहा है। छोटे छोटे पॉट में है ये जितने भी पौधे हैं जेड प्लांट के। तो यहाँ से जो है हमेशा हरे भरे इस जगह पर रहते हैं और धूप यहाँ पर नहीं आती है। और सुबह की धूप मतलब थोड़ी देर के लिए आती है, आधे घंटे के लिए हो तो उसी में जो है पौधे अच्छे रहते हैं। और ये जो है, जो बरामदा है हमारा, कुछ दिन पहले इसका वीडियो मैं आपके लिए लाया था, काफ़ी आपने पसंद किया था। ये सिंगोनियम garden ऊपर मैंने बनाया है, जितने भी जग है तो जग का मैंने यूज़ किया और जग में केवल पानी भरा और सिंगोनियम के पौधे को पानी में ही डाल दिया। और कई महीने हो गए ये ऐसे ही है इसमें तो रोज़ रोज़ कोई पानी देने का झंझट नहीं है। दस पंद्रह दिन में जब भी समय मिलता है तो एक बार जग को निकाल करके, पौधे को धो करके और नए पानी में फिर डाल देता हूँ। यहाँ पर देखिए जो एक्वेरियम है, कॉर्नर पे लगा दिया है। इसको भी मैंने आपको शेयर किया था पिछले वीडियो में। और यहाँ पर जो है कुछ प्लांटर अब नीचे रख दिए हैं। यहाँ पर पहले थोड़ा सा एक शू रैक रखा हुआ था तो ऊपर रखे हुए थे, तो कई बार पानी वगैरह आने से गीला हो रहा था, थोड़ी दिक्कत हो रही थी, तो शू रैक को यहाँ से हटा दिया और सभी पौधे कर दिए ताकि अगर यहाँ से मैं धुलाई वगैरह करूँ, पत्तों के ऊपर पानी छिड़कूँ तो कोई दिक्कत ना हो और पौधे हमेशा जो है चमचमाते रहे। तो इसी कारण से इनको मैंने यहाँ से हटा दिया। और जो सिल्वर प्ले बटन आया था आप लोगों की इसमें बहुत ज़्यादा सहयोगिता रही है, आप लोगों की वजह से ही ये मिल पाया मुझे, तो वो यहाँ पर मैंने लगा दिया बाहर। देखिए इस कॉर्नर में कुछ मनी प्लांट है, कुछ अदर जो भी डेकोरेटिव प्लांट है वो यहाँ पर लगे हुए हैं। ड्रेसिना के प्लांट यहाँ पर कई सारे हैं और यहाँ पर देखिए एरिका पाम का प्लांट भी लगा हुआ है, एग्लोनिमा का प्लांट लगा हुआ है। काफ़ी अच्छा लगता है। और ये सब लो जो लाइट होती है या जो बरामदा है ऐसे जगह पर आप लगा सकते हैं, लेकिन बिल्कुल इंडोर अगर रख रहे हैं तो इनको जो है एक दो दिन बाद थोड़ा-थोड़ा धूप दिखाने की ज़रूरत है, जो सुबह की हल्की धूप है। अदरवाइज़ ज़्यादा टाइम तक एकदम इंडोर में रहते हैं तो फिर ये पौधे मुरझाने लगते हैं और ख़राब होने लगते हैं। तो मेरा ये ऐसा एरिया है कि यहाँ पर हमेशा पूरी रोशनी रहती है, हवादार जगह है, तो इस जगह पर प्लांट यूँ ही रहते हैं, ज़्यादा इधर उधर हटाने की मुझे ज़रूरत नहीं होती। फिर भी थोड़ा बहुत कई बार मैं थोड़ा सा बाहर के तरफ अदल बदल करके पौधों को रख देता हूँ। जैसे इस साइड में जिस एरिया को मैं दिखा रहा हूँ इस साइड में ज़्यादा रोशनी रहती है, तो इधर कई बार अंदर के साइड के प्लांट को रख देता हूँ और इधर से उठा करके उधर रख देता हूँ। तो जब भी आप gardening करते हैं तो थोड़ा बहुत ये सब चीज़ें करनी पड़ती है, तभी आपके जो पौधे हैं वो अच्छे रह पाते हैं। अब थोड़ा सा मैं बाहर की ओर भी धीरे धीरे ले चलूँगा, हालांकि वीडियो बहुत लंबा हो चुका है, 20-21 मिनट आप देख चुके हैं, लेकिन चूँकि कहा आपने कि पूरा वीडियो एक साथ देखना चाहेंगे तो सभी वीडियो को या जो भी डेकोरेशन है घर का तो सबको एक साथ दिखाने की कोशिश मैं एक ही वीडियो में कर रहा हूँ। बाहर की तरफ देखिए टर्टल वाइन और यहाँ पर मनी प्लांट।
और ये जितने भी बाउल आप देख रहे हैं या प्लांटर देख रहे हैं, मनी प्लांट लगे हुए हैं, तो ये एल्युमिनियम के प्लांटर हैं जो कि मेले से मैंने ख़रीदा था तीन साल पहले और उसमें मैंने थोड़ा सा कलर कर दिया और ये जो है बिल्कुल हमेशा के लिए हो गए, ना टूटना फूटना ना धूप का असर कि धूप से प्लास्टिक के धीरे धीरे चटक जाते हैं जो प्लांटर होते हैं, लेकिन इसमें इस तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर साइकस के और भी पौधे हैं जो कि ये आटे की पॉलीथीन है, आटे की थैली है, तो उसमें लगा दिया है शुरू में ला करके। तो थोड़ा सा बढ़ेंगे तब इसको मैं प्लांटर में शिफ्ट करूँगा। और नीचे नीचे देखिए कई सारे प्लांट और भी हैं। यहाँ पर ये दोनों तो फूल के पौधे हैं और बाकी ये जो सजावटी पौधे हैं अलग-अलग तो वो हैं। छोटे वाले प्लांटर है, ये बहुत ज़्यादा बड़े नहीं हैं, जो छः इंच सात इंच के प्लांटर है वो है यहाँ पर, और उसी में ही ये कोलियस वगैरह सब कुछ लगा हुआ है। पानी वगैरह का ऐसा है कि कभी शाम को कभी सुबह जैसे समय मिल पाता है तो वैसे ही जो है दे देता हूँ। पाइप हमेशा ये ऐसे ही रहता है पड़ा हुआ और इसी पाइप से जो है देता हूँ। ज़्यादा समेटता नहीं हूँ पाइप को, इस तरह से खोल करके रखता हूँ ताकि पानी देने में आसानी हो। बार-बार लगाएंगे खोलेंगे तो टाइम लग जाता है, तो हमेशा लगा हुआ रहता है टोटी के साथ। और इधर देखिए यहाँ जो मॉस रोज़ या जिसको हम दोपहर खड़ी बोलते हैं या टाइम फ्लावर कहते हैं, नाइन ओ क्लॉक कहते हैं, पोर्चुलेका कहते हैं, वो दीवार के साथ बॉटल में लगा दिया है। यहाँ पर कोलियस का एक प्लांट काफ़ी बड़ा हो चुका है। और यहाँ पर देखिए ये जो पौधा है ये अगस्त के फूल हैं। इस फूल का यूज़ हम खाने में भी करते हैं। और ऊपर जो है ये बरबट्टी का पौधा हो रहा है जो काफ़ी बड़ा ऊपर फैल गया है। इसी जगह पर पहले मैंने आपको करेला दिखाया था दो तीन महीने पहले कि करेले से पूरा ऊपर ऐसे झाड़ भरा हुआ था। अब करेला हट गया तो ये बरबट्टी का पौधा लगा दिया था तो उसने पूरे ऊपर की जगह को कवर कर लिया। तो इस तरह से ये जो पूरा garden है मैंने आपको दिखाने की कोशिश की और मुझे उम्मीद है कि आपको अच्छा लगा होगा। कैसा लगा पूरा garden ज़रूर कमेंट में लिखिएगा और जो भी इसमें कमी रह गई या और क्या-क्या बदलाव देखना चाहते हैं तो ज़रूर लिखिएगा। आपके सजेशन से ही धीरे-धीरे जो garden है वो अच्छा होने लगेगा। दोस्तों, आपने पूरे garden के इस वीडियो को इतने इत्मीनान के साथ देखा, इन सब के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।